गनेश विसर्जन के लिए गैतिन यूकों की नहर में डूपकर मृत्ति हुई मृतकों में दोस्ट सगे भाईयों का समावेश है इस घटना के कारण चंदरपुर जिले का कोन सा गाव शोप में डुबा है जानते हैं इस खबर में 52 अनंतर चतुर दर्शी के दिन 10 दिन से विराजमान स्री गनेश भगवान की मूर्कियों का विसर्जन किया जाता है शबी शद्दालू अपने लाडले बापा की विदाय में जुलुस निकालते हैं और शद्धा पुर्वक उनका विसर्जन नदी में या फिर तालाब में किया जाता है मगर जलुस का या दिन सावली गाव के लिए शोक में बन गया गनेश भगवान की विसर्जन के लिए सावली के आसुला मेंटा तालाब के नहर में विसर्जन के लिए गए पांच योग नहर में बह गये नसीब से उनमें से दो बहार आ गये मगर दो सगे भाईयों के साथ एक अन्य योग की डुप कर दुखत मौत हो गई 21 वर्षिय निकेश हरीवाव गुंडावार का पैर नहर में पिसल गया और उसे बचाने के लिए उसका सगा भाई 27 वर्षिय संदिप गुंडावार ने नहर में छलांग लगाई इन दोनों को डुकते देख सचीन दिवाकर मोहरले भी नहर में खूत पड़ा मगर तीनों की जान बच नहीं पाई सचीन मोहरले का शव बरामाद हुआ मगर दोनों भाईयों के शव की तलाश अभी भी जारी है